Hello everyone, you are welcome back to best notes tutorial. आज हम बात करने वाले हैं अलेक्जेंडर के बारे में। एल टी में अगर हम देखें तो ये आप लोगों का टॉपिक है। सबसे पहले बायोग्राफी देख लेते हैं Alexander Pope की। Born on May twenty one sixteen eighty eight, sixteen eighty eight आप लोगों को याद रखना है। एटीन एटी एट आप लोगों को पता है ये टी एस एलियट का है, तो सिक्सटीन एटी एट आप थोड़ा बहुत अगर आ, ऐसे कोड एक एसोसिएशन से आप याद करेंगे तो आप लोगों को क्या काफ़ी सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। लंदन इंग्लैंड से हैं और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हम ब्रिटिश पोइट्री वाला पार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये तो आपके लगभग हर एग्जाम में काम आने वाली चीज़ें हैं। ओवरकेम न्यूमरस health इश्यूज, और ध्यान ये दीजिए कि उनको काफ़ी सारी health इश्यूज रही और उनका हंच बैक भी था। और कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो कौन सा पोइट थे जो जिनको हंच बैक थी की प्रॉब्लम थी, ठीक है, मीन्स जिनका कुबड़ निकल जाता है, ऐसे पीठ जो होती है हमारी बैक जो होती है वो मुड़ जाती है। तो इस तरह से वो क्या थे, प्रॉब्लम फेस कर रहे थे अपनी life में। तो आप लोगों को ध्यान ये बात रखनी है। इंक्लूडिंग ट्यूबरक्लोसिस उनको हुआ था, पॉट्स डिजीज भी उनको था। Widely regarded as one of the greatest English poet of the eighteenth century, eighteenth century से बिलोंग करते हैं। इस तरह के क्वेश्चन भी आप लोगों को पूछ लिया जाता है कि कौन सी सेंचुरी से पोप बिलोंग करते थे, तो पोप जो है वो एटीन सेंचुरी से बिलोंग करते हैं। Known for his satirical verses and his translation of Homer's Iliad and Odyssey. और दो चीज़ों के लिए उन्हें काफ़ी फेमस और उनको याद किया जाता है, इलियड का ट्रांसलेशन और ओडिसी का translation. Died on May thirty seventeen forty four. अब देखिए कब उनकी डेथ कब हो रही है, फोर्टी फोर में, और उनका जन्म कब हुआ था, एटी एट में हुआ था। देखिए मिला ना हमें कोरिलेशन। तो जब हम कोरिलेशन ढूंढेंगे तो हमें चीजें दिखेंगी। जब इस तरह की विजिबल चीजें होंगी तो एक तो आप लोगों को आप इंजॉय करेंगे उस चीज को, और दूसरा आप लोगों को चीजें याद हो जाएंगी। अब पोप आपको वैसे भी याद रहेगा कि पोप जो है उसको आप लोगों को याद रखना है फोर्टी फोर एटी एट, ओके। तो होपफुली कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कोरिलेशन कितना इंपॉर्टेंट चीज है जब हम पढ़ते हैं। अब आ जाते हैं उनके कुछ नोटेबल वर्क्स है। यहाँ पर दो चार ही मैंने दिए हैं, नीचे मैं डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा। रेप ऑफ the lock बहुत ही इंपॉर्टेंट है, essay on criticism, the Dunciad, the essay on man, Eloisa to Abelard seventeen seventeen में, एपिस्टल टू डॉक्टर अबथनॉट। अब इनके हम थोड़े बहुत चीज़ें देख लेंगे। पहले की टर्म्स देखते हैं जिन पे उन्होंने लिखा है। उन्होंने सटायर यूज किया है, human nature, morality, social society and its folly and the power of poetry. अब आ जाते हैं कि उनके ऊपर इन्फ्लुएंस क्या था या उनका किस पर इन्फ्लुएंस था, ठीक है। Pope's works were highly influential in shaping the Augustan literary movement. ये ऑगस्टन एज भी आप लोगों के पास में लिटरेरी टर्म्स में है। तो ऑगस्टन लिटरेरी मूवमेंट जो था उसमें पोप का बहुत बड़ा हाथ था।
Satirical style and keen observation of human nature contribute continue to be studied and admired by scholars and readers alike. Pope works, Pope's works have also inspired later poets and writers. बाद में जो अलेक्जेंडर या सैमुअल जॉनसन हो गए, इन पर इनका काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस रहा है। अब इनके कुछ पोएम्स की हम बात करेंगे। जैसा कि पहला इनका वर्क है पेस्टोरल। शॉर्ट नोट्स हैं, आप लोगों को शॉर्ट नोट्स अच्छे से याद कर लेने हैं। पोप्स फर्स्ट मेजर वर्क, ये इनका पेस्टोरल जो था वो पहला मेजर वर्क था, ये जीरो नाइन में। अब आपको ऐसे सीक्वेंस से लिखते हुए चलना है। जीरो नाइन, दूसरा है आप लोगों को इलेवन, फिर ट्वेल्व, फिर थर्टीन। तो आप लोगों को फिर ईयर्स याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक कंटिन्यूटी से आप लोगों को सारा याद हो जाएगा। तो चलिए पहले देखते हैं Pope's first major work. Major work consisting of four poems. यहाँ पे आ, चार पोएम थी, इन वर्जिलियन स्टाइल में इन्होंने इसको लिखा था। अब दूसरा आ जाते हैं essay on criticism. Essay on criticism काफी इंपॉर्टेंट वर्क है उनका। It got published in seventeen eleven, a poem in heroic couplet. उन्होंने हेरोइक कपलेट यहाँ पर यूज किया है, offering poetic rules and guide guidelines. तो उन्होंने एसे ऑन क्रिटिसिज्म पे उन्होंने आ, इस पर मैंने काफ़ी डिटेल वीडियो भी बनाया था चैनल पर, और इसमें उन्होंने क्या किया था, पोएटिक रूल्स और गाइडलाइंस पर उन्होंने बातें की हैं। तो अब क्वेश्चन कहाँ से बनेगा आपका, इसमें क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि जो पोएटिक रूल्स एंड गाइडलाइंस थे आ, उनसे रिलेटेड जो वर्क है वो कौन सा है, तो वो है आपका essay on criticism seventeen eleven. दूसरा क्या है आप लोगों का, the rape of lock seventeen twelve, a mock heroic mock epic poem. ये भी क्या है, एक मॉक एपिक पोएम है, ध्यान ये रखना है आप लोगों को। और इसको हम थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं, और इससे जो नोट्स मैं आप लोगों को बता रहा हूँ वो आप लोगों को चीज़ें लिख भी लेनी है। सबसे पहली चीज़ ये है कि ये सबसे पहले पब्लिश हुआ था ट्वेल्व में और इसे रिवाइज किया गया था फोर्टीन में। ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है कि ये लिखा गया था किसमें, ट्वेल्व में, और फोर्टीन में इसे रिवाइज किया गया था। इसमें आप लोगों को एक दो कैरेक्टर्स के नाम मैं बता देता हूं जो आप लोगों को याद रखने हैं। इसमें एक कैरेक्टर आप लिख लीजिए, लॉर्ड पेट्रे। लॉर्ड पेट्रे जो है वो एक अच्छा काटता है, ठीक है, एराबेला फर्मर का। किसका? एराबेला फर्मर। ये दो कैरेक्टर आप लोगों को याद रखने हैं कि लॉर्ड पेट्रे जो है वो किसके बाल काटता है, एराबेला फर्मर का। और फिर दो आ, दोनों के दोनों फैमिलीज जो होती है उनके बीच में एक आ, युद्ध शुरू हो जाता है, मीन्स लड़ाई शुरू हो जाती है। Pope turns this tribal event into an epic battle using the satirizes the vanity and superficiality of upper class. तो उस टाइम पे क्या करते थे कि जो अपर क्लास थी वो बहुत ज़्यादा शो ऑफ किया करती थी, चीज़ों को क्या किया करती थी, शो ऑफ किया करती थी और बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर चीज़ों को दिखाया करती थी। तो जो पोप थे उन्होंने इसी चीज़ को सटाराइज करने के लिए, उसी चीज़ को मजाक बनाकर समाज के सामने लाने के लिए क्या किया उन्होंने, चीज़ों को आ, कह, कह सकते हैं कि सामने लाने की कोशिश थी उनकी ये, ठीक है। इसमें कुछ कैरेक्टर्स थे। अब ये जो था एक्चुअल कैरेक्टर थे, जो एक इंसिडेंट हुआ था, रियल लाइफ इंसिडेंट हुआ था लॉर्ड पीटरे और उसने बाल काट दिए थे किसके, एराबेला फर्मर के। लेकिन अब क्योंकि जो इंसिडेंट होता है रियल इंसिडेंट होता है, उसका आ, उसको तो यूज नहीं किया जा सकता या उन आ, जो कैरेक्टर्स है उनके एग्जैक्ट नेम यूज नहीं किए जा सकते। सो उन्होंने क्या किया कि ये पोएम लिखी और इस पोएम के साथ में उन्होंने दूसरी मतलब अपने कैरेक्टर्स बनाए। तो जो लॉर्ड पेट्रे थी वो उसका उन्होंने कैरेक्टर बनाया बैरन, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको कि जो बैरन जो कैरेक्टर है वो रियल लाइफ कैरेक्टर कौन था उसका, और जो एराबेला फर्मर थी उस वो कैरेक्टर बनी बेलिंडा। जो पोएम में है वो कौन है, बेलिंडा, और जो बैरन है वो कौन है, लॉर्ड पेट्रे। तो hopefully you have seen this one कि आप लोगों ने ये दोनों नोट कर लिए होंगे, चारों चारों नेम याद कर लीजिए, ये रियल थे और ये दोनों क्या थे उनके वर्क में उन्होंने इनको रखा था कैरेक्टर, एज अ कैरेक्टर। तो नोट डाउन कर लीजिए इन चीजों को और आगे बढ़ते हैं। विंडसर फॉरेस्ट सेवनटीन थर्टीन। अब देखिए आप लोगों को ये तो याद हो गए होंगे, अगर ईयर्स की हम बात करेंगे, पोप के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको सीधे सीधे याद होना चाहिए कि zero nine eleven twelve thirteen ये क्या है, उसका फोन नंबर है, आप ये मान कर चलिए। फोर्टीन फोर्टीन देखिए ये क्या था, रेप ऑफ लॉक यहाँ पर पब्लिश हुआ था और यहाँ पर रिवाइज हुआ था, ये भी आप इस तरह से भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है आपके पास में, आगे हमने जो किया है वो है आपका Windsor Forest. Windsor Forest thirteen celebrates the beauty of the English countryside and achievement of Queen Anne. तो ये क्वीन एन के बारे में उनका कौन सा वर्क है, विंडसर फॉरेस्ट है। तो आप जब ये लिखेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर आ जाते हैं वापस, यहाँ पर आप लिखेंगे फॉरेस्ट, ठीक है। जब तेरह साल का था पोप तो चले गए फॉरेस्ट में, इस तरह से किसके साथ, क्वीन एन के साथ चले गए। तो होपफुली कि आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूँ, इसलिए लिख रहा हूँ कि आप समझ पाएं। यहाँ पे उसके बाल काट दिए थे, लॉक जो था, बाल के गुच्छे को लॉक बोला जाता है, लॉक काट दिया जाता है और फोर्टीन में उस लॉक को वापस कर दिया जाता है। इस तरह से आप जो भी ऐड करना चाहिए।
आ, करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ पे पेस्टोरल्स, पहले शुरुआत कहाँ से है, पेस्टोरल्स। तो आप लोगों को साथ साथ ईयर्स भी याद होते चले जाएंगे। और ये मैं हर बार करके नहीं दिखाऊंगा आपको, हर राइटर में हर राइटर में आपको इसे खुद से करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, आप लोगों बाकी follow कीजिए। हर राइटर के साथ में मैं कुछ ना कुछ नई ट्रिक आप लोगों को बताता चलता हूँ। Elegy of an unfortunate lady seventeen seventeen, lament for the death of a young woman, ये यंग uh, वुमन की डेथ पर उन्होंने लिखा था। एलुइसा टू एबलार्ड सेवनटीन सेवनटीन में ही है। अब देखिए सेवनटीन सेवनटीन में दो हो गए, तो अब देखिए आपके पास में फोर्टीन तक था, फिफ्टीन सिक्सटीन में कुछ नहीं है, अब सेवनटीन सेवनटीन दो हो गए आपके पास में, तो zero eleven twelve thirteen fourteen and seventeen seventeen, इतना आप लोगों को याद हो गया होगा। A verse epistle telling the story of a tragic love between Eloisa and Peter Abelard, तो ये इन दोनों की love स्टोरी के बारे में है। तीसरा देखिए सेवनटीन सेवनटीन सेवनटीन, तीन हो गए। Collaboration with John Arbuthnot, अब ये थ्री आवर्स आफ्टर मैरिज है, ये John Arbuthnot and John Gay के साथ में उन्होंने क्या किया था, एक कोलैबोरेशन के साथ में लिखा था। ये सटायर था कंटेम्प्रेरी स्टेज पर, जो स्टेज स्टेज जो भी आप ड्रामा वगैरह थे उन पर उन्होंने ये लिखा था। डंसियार्ड जो है वो सेवनटीन ट्वेंटी एट पे हुआ था, तो सेवनटीन के बाद आप सीधे ट्वेंटी एट पे चले जाइए। A satirical poem in which Pope attacks various figures of the literary world. अब देखिए पोप पे मैंने अभी आपको क्या क्या बताया, zero one eleven twelve thirteen and fourteen, fourteen के बाद सेवनटीन सेवनटीन सेवनटीन, थ्री टाइम है और सीधे आपको पहुंच जाना है ट्वेंटी एट पे। तो होपफुली इतना आपको याद हो रहा होगा। अब जब भी आप पोप लिखेंगे या आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे अपने एक पेज में, तो अब आपको यहाँ से शुरू कर लेना कि उनका पेस्टोरल था, फिर यहाँ पे क्या था, यहाँ पे क्या था, इस तरह से आप लोगों को थर्टीन में मैंने क्या कहा था, ये फॉरेस्ट में गए थे क्वीन एन के साथ में। अब जब मैं इस तरह से बोलता हूँ तो आप लोगों को शायद याद भी हो रहा होगा साथ साथ में, तो आपको इसी तरह से आगे चलते रहना है। The first satire of the second book of Horace seventeen thirty three. अब ट्वेंटी एट के बाद क्या हो गया, थर्टी करके इसी तरह से याद करते हुए चलिए। A translation of Homer's satires reflecting on the nature of satire itself. देखिए nature of satire पर ही क्या लिख दिया उन्होंने, सटायर लिख दिया था। An essay on man seventeen thirty three thirty four, ये उनका नेक्स्ट वर्क है। A philosophical poem exploring the nature of humanity, God and universe. और ये फर्स्ट Alexander Pope ने इसे थर्टी टू से थर्टी फोर के बीच में लिखा था, या थर्टी थ्री और थर्टी फोर भी इसे कभी कभी कंसिडर्ड किया जाता है। एंड uh, यहाँ पे उन्होंने larger work called the Moral Essays which also includes epistle to Doctor Arbuthnot, epistle to Burlington and epistle to Bathurst. तीन जो हैं वो इसी के पार्ट है, एसे ऑन मैन के पार्ट हैं। कौन कौन से? Epistle to Doctor Arbuthnot, Arbuthnot ये एक वर्क हो गया। दूसरा इसी का पार्ट दूसरा है एपिस्टल टू बर्लिंगटन, इसे पूरा नहीं लिखते हैं, सीधे बर्लिंगटन लिख रहा हूँ, बर्लिंगटन इसी का पार्ट है। तो कई बार सीधे आ जाएगा कि एपिस्टल टू डॉक्टर अर्बथनॉट किस वर्क का पार्ट है पोप का, तो वो है आपका एसे ऑन मैन का। तीसरा एपिस्टल टू बाथरस्ट, यहाँ पे तीसरा वर्ड है वो है आपका बाथरस्ट। तो आप लोगों को इस तरह से याद रख लेना है। ये एक फिलोसॉफिकल पोएम है और इसमें भी उन्होंने क्या यूज किया है, हेरोइक हेरोइक एपिक है ये, हेरोइक एपिक। ये छोटी छोटी चीजें से ही क्वेश्चन बन जाते हैं। Exploring the nature of humanity, God and the universe, इसके बारे में उन्होंने बात की है। और इसी को उन्होंने चार पार्ट में, चार four into they have divided into four parts. उन्होंने कितने चार कितने पार्ट्स में लिखा है इसको, चार पार्ट्स में लिखा है, चार एपिसोड में लिखा हुआ है। तो होपफुली आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी यहाँ तक। अब चलते हैं आगे। थर्टी फोर के बाद देखिए ट्वेंटी सेवनटीन के बाद आपको ध्यान होगा ट्वेंटी एट पर हम आए थे और ट्वेंटी एट के बाद में हमारे पास सीधे थर्टी फोर थर्टी फोर था, फिर उसके बाद थर्टी फोर एंड अब हम थर्टी फाइव पे बात कर रहे हैं। तो अगर आप ट्वेंटी वर्क्स होंगे किसी राइटर के और इस तरह से करेंगे, ये आगे का भूल जाएंगे तो भी काम बन जाता हमारा, चीज़ें याद हो जाती है। The Prologue seventeen thirty five, a satire on the state of contemporary literature and society. Epistle to Doctor Arbuthnot seventeen thirty five, ये पार्ट उसी का है, ये अभी हम देख चुके हैं। A satire in verse addressed to Pope's friend uh, criticizing his literary enemies. ये भी क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है कि उन्होंने अपने जो लिटरेरी एनिमीज के लिए लिखा था वो कौन सा वर्क लिखा था, तो वो था आपका epistle to Doctor Arbuthnot. Imitation of Horace seventeen thirty three to seventeen thirty eight के बीच में, a series of satires and epistle modelled on the works of Roman poet Horace. This second satire, second book of Horace, already हम इसे देख चुके हैं। Another translation of Horace satire, ये भी ट्रांसलेशन वर्क था और ये भी आप लोगों का क्या है, सटायर ही है और ट्रांसलेशन वर्क है। फिफ्टीन वर्क्स हम लोग देख चुके हैं, these are thirteen actually. तो अब चलते हैं इम्पोर्टेंट कोट्स की तरफ को, इसमें जो इम्पोर्टेंट कोट्स हैं कौन कौन से हैं। उनका पहला, to err is human, to forgive divine, from essay on criticism, publish हुआ था इलेवन में।
A little learning is dangerous thing, from an essay on criticism, seventeen eleven. Fool's rush is where angels fear to tread, ये an essay on criticism से ही लिया गया है। Hope springs eternal in the human breast, essay on man से लिया गया है। Charms like the sight but merit wins the soul, from the Rape of the Lock, seventeen twelve. True wit is nature to advantage dressed, what oft was thought but ne'er well expressed, from an essay on criticism, seventeen eleven. Nature and nature's love live hid in night, God said, let Newton be, and all was light. Epistle Arbuthnot, seventeen thirty-five. Vice is a monster of so frightful mien as to be hated needed needs to but to be seen, yet seen too soft, too oft, familiar with her face, we first endure, then pity, then impress. Essay on से लिया गया है, essay on man से लिया गया है और seventeen thirty-three to thirty-four. To wake the soul by tender stroke of art, to raise the genius and to mend the heart, from the Temple of Fame, seventeen fifteen. What oft was thought but ne'er so well expressed, from an essay on criticism. तो ये आपको कोटेशंस कर लेनी है और इसी के साथ हम इस टॉपिक को एंड कर रहे हैं। मिलते हैं अगले टॉपिक में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।